गाइज इस वीडियो में अपन जो strategy डिस्कस करेंगे इतनी सिंपल है जिसमें आपको फेक सिग्नल नहीं मिलेंगे, गलत एंट्री आपकी नहीं मिलेगी। ये जैसे गलत एंट्री है तो strategy आपको बता देगी कि यहाँ पर एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है। strategy के हिसाब से आपको इस कैंडल पर यहाँ पर एंट्री लेनी है और पहली एग्जिट जो आपको strategy देती है इस वाली कैंडल पर देती है। यहाँ एंट्री बनाते हो और यहाँ से ये प्रॉफिट आप जनरेट करोगे। बीच में ये जितनी भी रेड कैंडल आएंगी आपको अवॉइड कर देनी है। आपको टारगेट पहला यहाँ पर मिलता है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल strategy है, सिंपल तरीके से देखो यहाँ पर आपको पहला टारगेट मिलता है, उसके बाद अगला टारगेट आप यहाँ पर अचीव करते हो, ठीक है। तो ये रैली आप कवर कर सकते हो। देखो जो भी फेक सिग्नल होगा ना आपको सब कुछ सेटअप बताएगा। तो सेटअप देखिए, अगर टाइम है तभी इस वीडियो को कंप्लीट देखना, क्योंकि गाइज बहुत गजब की वीडियो होने वाली है, बहुत सिंपल strategy होने वाली है, ठीक है। सब कुछ अपन समझेंगे। जैसे ये फेक सिग्नल है ये भी आपको पता लग जाएगा। अधिकतर लोगों के लॉस यही हो जाते हैं, सुबह सुबह यहाँ पर लॉस कर लिया उसके बाद क्या ट्रेड करेंगे वो, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको एंट्री नहीं लेनी है, वो भी आपको सेटअप बता देगा। कॉल साइड पुट साइड सबको समझेंगे, स्टॉप लॉस टारगेट सबको समझेंगे। कंप्लीट वीडियो को ध्यान से देखिए, ठीक है। गाइस सेटअप इतना सिंपल है कि बहुत इजीली आप समझ जाओगे, ठीक है। तो कंप्लीट वॉच कीजिए अगर टाइम है तो, नहीं तो सेव कर लो, बाद में देख लेना। देखो यहाँ से सब कुछ हटाते हैं, उसके बाद सेटअप तैयार करते हैं। तैयार करने के लिए गाइस यहाँ इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करेंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे ए एल एल आई जी, ठीक है, ये आपको लिखना है यहाँ पर। तो इतना आप जैसे ही लिखोगे तो यहाँ पर स्पेलिंग ध्यान से देख लो। लोग कहते हैं इंडिकेटर मिलता नहीं है, तो वो इसीलिए नहीं मिलता क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक करते हो। तो ये देख लीजिए, ये स्पेलिंग आपको लिखनी है विलियम्स एलिगेटर, ठीक है। जितने इंडिकेटर अपन डिस्कस करते हैं सब कुछ फ्री है, तो ये फ्री वाला इंडिकेटर गाइज अपन यूज़ करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे ये लग जाएगा। अब देखो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे ये लग जाएगा। मोबाइल में भी इसका यूज़ आप कर सकते हो, ठीक है। tradingview की वेबसाइट पर या उनकी एप्लीकेशन पर, बिल्कुल फ्री है, ठीक है गाइज। ये इंडिकेटर जैसे ही लग जाएगा उसके बाद इसकी सेटिंग पर आपको टच करना है। सेटिंग पर टच करने के बाद इस लाइन को जो है इसको ब्लैक कर लीजिए और इसकी थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा लीजिए, ठीक है। उसके बाद इसको कर देंगे ओके। अब यहाँ पर देख लो ये लिखा हुआ है जॉ और ये टीथ और ये लिप्स, ठीक है, और ये इनपुट। लिप्स वाली लाइन ग्रीन है, टीथ वाली रेड है, ठीक है। इनपुट पर टच करेंगे और ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग है, सेटिंग चेक कर लेना है एक बार, यही सेटिंग आपके उसमें होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे करेंगे, इधर स्टाइल के सेक्शन पर टच करेंगे और यहाँ से इसको अनचेक कर देंगे। इसके बाद इसको ओके करते हैं। ओके करने के बाद गाइस बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर आपको देखो ये जो ब्लैक लाइन है, ठीक है, ये ब्लैक वाली लाइन के अप साइड जब मार्केट रहेगी तो बुलिश ट्रेंड है और इसके डाउन साइड रहेगी तो बेरिश ट्रेंड रहेगा, तब अपन पुट बाय करेंगे, ठीक है, इधर कॉल बाय करेंगे। बिल्कुल सिंपल क्लियर कट समझ में आ गया। और ब्लैक लाइन पर जब इस तरह से मार्केट कैंडल इस तरह से क्रॉस कर रही होगी, बिल्कुल सिंपल देखो ना, ये फेक सिग्नल क्यों है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ब्लैक लाइन को कैंडल इस तरीके से क्रॉस कर रही है, इसके अपसाइड नहीं है, फिर यहाँ से अपसाइड होना शुरू होती है, ठीक है। तो यहाँ से अपन जो है ट्रेड प्लान बनाने की कोशिश करेंगे। अपनी एंट्री यहाँ पर बनी है, कैसे बनी है वो भी अभी देखेंगे, तो क्लियर कट समझते चलिए। कंसोलिडेट मार्केट में आप बच जाओगे, यहाँ पर आपको कोई भी ट्रेड नहीं करना। अगर यहाँ इस तरीके से ब्लैक लाइन पर कैंडल बन रही है ना, जैसे यहाँ पर देख लो, तो यहाँ कोई ट्रेड आपको नहीं करना है, यहाँ पर आपको ट्रेड नहीं करना है, फेक सिग्नल है, बिना मतलब के ज़बरदस्ती एंट्री लोगे, ठीक है। एंट्री यहाँ पर बनाई, प्रॉफिट दिखाया, फिर से लॉस दिखाया, यहाँ पर लॉस ही होना होता है, कंसोलिडेशन में फंस जाओगे। ऑप्शन बाइंग अगर करते हो तो कंसोलिडेशन में मत फंसना, ठीक है। तो, तो इस तरह से आपको यहाँ पर पता लग जाएगा कि यहाँ पर आपको एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है। अब यहाँ पर एंट्री ली कैसे है वो भी देखेंगे, ये आप समझ गए। यहाँ और बैक करके देख लेते हैं, इसको थोड़ा रिफ्रेश कर दें एक बार। यहाँ पर देखो गाइस, यहाँ पर देखो इसके अप साइड चल रहे हैं, ठीक है। अप साइड चलने पर ये बुलिश है और यहाँ पर ये कंसोलिडेट है। यहाँ पर देखो, ध्यान से देखोगे चीज़ें तो समझ पाओगे, इसीलिए बोला टाइम है तो देखना। यहाँ पर ये कंसोलिडेशन जोन है, यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं करेंगे अपन, ठीक है। टारगेट, स्टॉप लॉस सब कुछ देखेंगे गाइस, ठीक है। यहाँ से इसको हटा देते हैं ड्राइंग को। उसके बाद यहाँ आप देखिए, यहाँ ध्यान से देखिए, ये ब्लैक लाइन है, ब्लैक लाइन के नीचे है मार्केट बेरिश है, ठीक है। अब देखो यहाँ एक चीज़ और नोट कीजिए ध्यान से। अब यहाँ पर देखो, ध्यान से देखना, ये वाली चीज़ जो आप बताने जा रहे हैं इसको ध्यान से देखो गाइस। देखिए कहाँ ध्यान दे रहे हो, इधर ध्यान से देखो यार, वीडियो देखो गाइस। यहाँ पर ये ग्रीन वाली लाइन जो चल रही होगी इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद ये लिप्स वाली लाइन है ग्रीन वाली, ठीक है। अभी आपने यहाँ सेटिंग पर देखा, यहाँ पर देख लीजिए, सेटिंग पर टच करोगे तो यहाँ पर देखो लिप्स, ठीक है। तो ये ग्रीन लाइन जब इस तरीके से चलेगी और पहली बार जब यहाँ पर ये देखो काट रही है, इसको क्रॉस कर रही है, ठीक है, रेड वाली को करेगी तो क्रॉस, तो आपको अलर्ट हो जाना है यहाँ के आसपास, ठीक है। अलर्ट होना ये पहला सिग्नल है। उसके बाद फिर से जब इस ब्लैक वाली को क्रॉस कर जाएगी तब आपको पुट की एंट्री प्लान करनी है और फिर आप देखते हो बूम, ठीक है। बीच में नहीं घुसना, ये चीज़ ध्यान रखना आप, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सारी चीज़ें अभी देखेंगे, क्लियर कट समझेंगे। एक चीज़ आपको ये पॉइंट आपको बता दिया कि ये ग्रीन लाइन इसको रेड वाली को क्रॉस करेगी, उसके बाद इसको क्रॉस करेगी, तो अपन जो है यहाँ से इसका मतलब ये है कि ट्रेंड जो है चेंज होने वाला है। ये पहला सिग्नल है कि ट्रेंड अब रिवर्स हो सकता है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही इसको ब्रेक करेगा तो ट्रेंड चेंज हो चुका है, ठीक है। क्लियर कट समझ गए। अब देखो उसके बाद यहाँ पर गाइज ये पहला इंडिकेटर अपन ने देख लिया, इसका आपने ये देख लिया कि इसके अपसाइड चलेंगे तो यहाँ पर देखो आप बुलिश हो, ठीक है। जितना मर्जी इस पर आप टेस्ट कर लो, ठीक है। यहाँ पर देखो ये बुलिश है और ये वाला सिग्नल आपका फेक सिग्नल है, ठीक है। इतना आपको पहचान में आ गया। देखो अब क्या करना है, अब यहाँ पर गाइज कंफर्मेशन के लिए और एक इंडिकेटर अपन ऐड करेंगे, ठीक है, कंफर्मेशन के लिए, ताकि कंफर्मेशन जो है डबल हो जाए। जैसे यहाँ पर देख लो फेक सिग्नल है, यहाँ कोई ट्रेड नहीं करेंगे। जब इस ब्लैक लाइन के अप साइड रहेंगे तो अपन कॉल की एंट्री प्लान करेंगे, क्लियर। और जब इस ब्लैक लाइन के नीचे रहेगी मार्केट तो अपन पुट की एंट्री प्लान करेंगे। क्लियर कट समझ में आ गया।
अब दूसरा इंडिकेटर अपन यूज़ करेंगे, यहाँ इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करते हैं और यहाँ पर लिखेंगे ए डब्ल्यू ई एस, इतना आप लिखोगे तो आपके सामने ये वाला इंडिकेटर आता है गाइस, ऑसम ऑसिलेटर, ठीक है। ये फ्री इंडिकेटर है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। जितने इंडिकेटर आपको बताते हैं वो सभी फ्री होते हैं, ठीक है। बस थोड़ा टाइम इन्वेस्ट कीजिए, मेहनत कीजिए और रूल्स जो बताएंगे रूल्स के साथ ट्रेड करोगे, ठीक है, सीखोगे। ऑसम ऑसिलेटर पर क्लिक किया तो ये लग गया। अब इसका बेसिक मतलब तो आपको पता ही है, ये ग्रीन है, अपसाइड है, ठीक है, तो अप ट्रेंड है। इधर डाउन की तरफ चलेगा तो ये डाउन ट्रेंड है, ठीक है। उसके बाद इसके नीचे चलेगा तो ये आप यहाँ पर पुट की एंट्री प्लान करोगे, अप साइड रहोगे तो कॉल की एंट्री प्लान करोगे, ठीक है। यहाँ पर आपको ज़बरदस्ती नहीं घुसना कि यहाँ पर ग्रीन दिख रहा है खरीद लें, लाल दिख रहा है बेच दें, ऐसा नहीं करना, ठीक है। क्लियर कट समझिए। अब देखो यहाँ पर इसके हिसाब से कैसे एंट्री प्लान करेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर देखिए बेरिश सिग्नल आपको यहाँ पर क्रॉसओवर मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखो क्रॉसओवर आपको मिल जाता है इस वाली कैंडल पर, तो आप यहाँ पर एंट्री बना लोगे। जैसे यहाँ पर आपको क्रॉसओवर मिला तो यहाँ पर एंट्री बन जाएगी। और ये जो ब्लैक लाइन है ना, ये आप स्टॉप लॉस रख लोगे। टारगेट कितना लेना है, one is to one point five, ठीक है, डेढ़ गुना आपको टारगेट लेना है। अभी यहाँ पर देख लेते हैं, फिर और समझेंगे, एक इंडिकेटर और ऐड करेंगे ताकि एक्यूरेसी और बढ़ा पाएँ, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर गाइज अपन शॉर्ट पोजीशन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर अपन एंट्री बनाते हैं। एंट्री बनाने के बाद यहाँ पर देखो ब्लैक वाली लाइन पर यहाँ पर स्टॉप लॉस है और यहाँ पर one is to one point five लेना है अपने को, तो ये देखिए अपने को मिलता है, हो गया। यहाँ पर देखो अपन एग्जिट होते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर आपको one is to one point five मिलता है, ठीक है। तो बड़े इजीली आपका टारगेट अचीव हो जाएगा one is to one point five, ठीक है। ये आपने देख लिया। जैसे यहाँ पर देख लो, इधर यहाँ मार्केट नीचे चल रही है, यहाँ पर देखो क्रॉसओवर हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर हमेशा क्रॉसओवर नहीं देखना, यहाँ पर देखिए यहाँ नीचे चल रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आती है अपसाइड और यहाँ पर आपको बुलिश सिग्नल मिलता है, इधर आप एंट्री बनाते हो, उसके बाद आप देख रहे हो बूम, ठीक है। कंसोलिडेशन में फंसना ही नहीं है, कंसोलिडेशन में ज़बरदस्ती ट्रेड ही नहीं लेना, तो फेक सिग्नल में आपको ट्रेड नहीं लेना, ठीक है। फेक सिग्नल में ट्रेड नहीं लोगे तो लॉस नहीं होगा, जाहिर सी बात है। यहाँ पर देखो शुरू में और देख लेते हैं आगे, ठीक है। उसके बाद तीसरा इंडिकेटर ऐड करेंगे ताकि एक्यूरेसी और बढ़ा पाएँ, ठीक है। बिल्कुल जैसे ये आज की मार्केट है, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर देखो गाइज ये आज की मार्केट है, इधर अपनी एंट्री बनेगी, यहाँ पर यहाँ नीचे चल रही है, ठीक है। यहाँ तो वैसे कंसोलिडेट है, यहाँ पर आप देख रहे हो नीचे है, यहाँ पर अपसाइड आती है, यहाँ पर आपने एंट्री बना ली, यहाँ स्टॉप लॉस हो गया, उसके बाद डेढ़ गुना टारगेट लेना है तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद ट्रेल करोगे, फिर अगला टारगेट दो गुना कर लोगे, ठीक है, यानी 50% और प्लस कर लोगे तो प्रॉफिट अच्छा जनरेट करोगे, ठीक है। कॉल एंट्री देख ली, टारगेट देख लिया, स्टॉप लॉस देख लिया हमने। अब क्या सीखेंगे, अब एक्यूरेसी और बढ़ाएंगे इस सेटअप की, ठीक है। फेक एंट्री से कैसे बचना है वो आपको बता ही दिया है। देखो गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, ठीक है, पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दो। हमने देखा है कि आप वीडियोस देख लेते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लिया करो, ठीक है।
चैनल पर अपडेट रहा करो, वीडियो देखा करो, तो जो भी कोई अपडेट आएगा ना, कोई अपडेट आएगा तो आपको अपडेट मिल जाया करेगा। अब अपडेट नहीं रहोगे तो फिर कोई अपडेट होता है किसी भी स्ट्रेटजी पर वो आपको बताएंगे, वो आपको मिल नहीं पाएगा, ठीक है। तो अगर आप कोई स्ट्रेटजी देखते हो तो फिर चैनल पर अपडेट रहा करो। और एक ज़रूरी बात और बता देते हैं, फिर तीसरा इंडिकेटर यूज़ करेंगे। देखो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन का ही यूज़ करें, ठीक है, क्योंकि अपने नाम से फेक चैनल बहुत बने हुए हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाओगे ना तो वहाँ पर टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ से जुड़ जाना। तो एक्चुअल टेलीग्राम से जुड़ने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन का ही यूज़ करना, ठीक है। अब तीसरा इंडिकेटर यूज़ करते हैं। यह इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम फ्लो, वॉल्यूम फ्लो इतना आपको लिखना है। ये आप लिखोगे तो यहाँ पर उसके बाद we three लिख देना, तो ये वाला इंडिकेटर आपको मिल जाएगा। देखो स्पेलिंग ध्यान से देख लिया करो तभी इंडिकेटर मिलेंगे। वॉल्यूम we three, ठीक है, ये देख लीजिए रिस्कॉल्ड अपडेट, ये वाला इंडिकेटर गाइज आपको लगाना है, ठीक है, ध्यान से देख लो। इसको लगाएंगे अपन, इसको लगाने के बाद जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये लग जाएगा। अब ये लग गया, इसका मतलब क्या है, ये आपको वॉल्यूम बताता रहेगा, ठीक है, यहाँ से आपको कंफर्मेशन मिलती रहेगी। अब यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ आप एंट्री बना रहे हो, ठीक है, उसके बाद अगली कैंडल यहाँ पर ग्रीन बनती है, यहाँ आपकी एंट्री बन जाती है। और जब यहाँ वॉल्यूम हाई रहेगा, ठीक है, तो ही आपको एंट्री लेनी है, चाहे कॉल साइड का हो चाहे पुट साइड का हो, ठीक है। क्लियर कट आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, ठीक है। अगर कुछ नहीं समझ में आता तो कमेंट करके पूछ लो। जैसे तो इस इंडिकेटर का यूज़ करके आप अपनी एक्यूरेसी को और बढ़ा सकते हो, अच्छे से बढ़ा सकते हो, ठीक है। उम्मीद है गाइज आप समझ गए होंगे, स्ट्रेटजी आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ में आ गई होगी। देखो इसका सबसे ज़रूरी रूल लिख लो, ठीक है, उसके बाद वीडियो को लाइक करना, शेयर करना वो बात की बात है। रूल लिखना सबसे ज़रूरी है। अगर इस स्ट्रेटजी को आपको यूज़ करना है, ठीक है, तो सबसे ज़रूरी रूल है सत्तर बार आपको पेपर ट्रेड करना पड़ेगा। सत्तर पेपर ट्रेड सिंगल लॉट से। आप सिंगल लॉट से क्यों कह रहे हैं, इसका आप रीज़न आपको नहीं बताएंगे, बस सिम, सिंपल ये समझ लीजिए कि रूल है सिंगल लॉट से ही आपको पेपर ट्रेड करना है और डेली अपने ट्रेड को लिखना है। सत्तर बार पेपर ट्रेड कर लोगे तो आप इसका बिहेवियर समझ पाओगे, आपका भरोसा बनेगा। जब भरोसा बने तो छोटे लॉट से रिस्क लेकर, ठीक है, आप ट्रेड कीजिए सिंगल लॉट से। एक्चुअल ट्रेड करना है तो कम से कम पंद्रह ट्रेड सिंगल लॉट से, और अगर रिस्क नहीं लेना, ठीक है, तो ये भी आप पेपर ट्रेड कीजिए। पहले पेपर ट्रेड कीजिए, लिखिए और अच्छे से समझिए, कंफर्मेशन बन जाए तभी ट्रेड कीजिए। जल्दबाजी मत कीजिए कमाने की, एक रात में आपको करोड़पति नहीं होना है, ठीक है। धीरे धीरे मार्केट सीखोगे तो आप टिक पाओगे मार्केट में, मार्केट में बने रहोगे, टिक पाओगे, विदाउट लॉस अपनी कैपिटल को बचाओगे, ठीक है। पेपर ट्रेड करोगे, सीखोगे तो ही आप मार्केट से पैसा अर्न कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर सकते, ठीक है। तो विदाउट रूल इस स्ट्रेटजी का यूज़ मत करना, ठीक है। सिंपल। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।